हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Agni Android mobile phone में आप जो है colour inversion setting को आप जो है इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं। और ये colour inversion setting जो है इनेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लेना है और आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है एक्सेसिबिलिटी का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। एक्सेसिबिलिटी पे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में जो है नीचे की साइड आएंगे तो यहाँ पर आपको colour inversion का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। इसके सामने एक बटन दे रखा है colour inversion के सामने, इस बटन को आपको सिलेक्ट करना है तो ये सेटिंग आपकी इनेबल हो जाती है, यानी कि ऑन हो जाती है। अब ये सेटिंग इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ। आपने, आप तो ये देख ही रहे होंगे कि मेरे जो मोबाइल फ़ोन का जो बैकग्राउंड है ये ब्लैक हो गया, ठीक है, पहले वाइट था, लेकिन यहाँ पर और भी फ़र्क पड़ता है। ये आप देख सकते हैं कि जो मैग्नीफिकेशन के अंदर का जो आइकन है ये ब्लैक हो गया, जो अंदर का जो डिजाइन बना है मैग्नीफाइंग ग्लास का, ठीक है। और ये जो कलर करेक्शन का जो आइकन है अंदर की साइड में इमेज जो बनी हुई है इसका कलर भी ब्लैक हो गया। मैं इसे जो है डिसेबल कर देता हूँ, ऑफ कर देता हूँ, तो देखिए इनका कलर जो अंदर का, अंदर की जो शेप का जो कलर है वो वाइट हो चुका है, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है colour inversion setting अगर आप इनेबल करते हैं तो ये आपके पूरे मोबाइल सिस्टम पे अप्लाई हो जाती है सेटिंग। आप देख सकते हैं कि मेरे मोबाइल फ़ोन के वॉलपेपर का कलर भी देखिए कैसा हो गया, ठीक है। ये आपके ऐप आइकन्स का भी कलर देखिए कैसा हो गया, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है इनेबल करने के बाद आपका जो है कलर में थोड़ा सा चेंजेस आ जाते हैं, ठीक है। जो आपके ओरिजिनल कलर होते हैं उनके ऊपर थोड़ा सा ब्लैकपन आ जाता है, या फिर आपके जो आइकन्स हैं उनके जो अंदर की शेप होती है उनका कलर जो है ब्लैक हो जाता है। जैसे कि स्नैपचैट का जो ऐप है इसका कलर जो है येलो होता है, इसका कलर ब्लैक हो गया, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से काम करती है इनेबल करने से। अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूं आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना है क्या है, सेटिंग पेज ओपन करना है और सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, सर्च सेटिंग पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है colour inversion. जो सेटिंग का नेम है वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड में ये ऑप्शन शो हो जाएगा colour inversion का, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।